हेलो दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं twins my world. कैसा लग रहा है? बहुत एक ही वीडियो को एक ही बैकग्राउंड पे बनाते बनाते मैं बोर हो गई हूँ, इसलिए मुझे लगा कि थोड़ा सा डिफरेंट हो जाए। तो बस स्नान ध्यान करके उसके बाद मैं आके टेरेस पे यहीं पर वीडियो बनाऊंगी। ये सही रहेगा, ये लोकेशन सही रहेगा, थोड़ा आप लोग को भी डिफरेंट लगेगा। कहीं टिक के बैठ जाती हूँ और अपना आज का टॉपिक कवर करती हूँ। आप लोग कैसे हैं? सबको को मंगलवार की सुबह बहुत बहुत मुबारक हो। तब स्टार्ट करते हैं। आज की जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे लोगों के मन में आती है ये बातें, तो मुझे लगता है कि इसके ऊपर ज़रूर वीडियो बनानी चाहिए। तो देखिए बात क्या है कि जिन लोगों को भी बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है baby conceive होने में, तो उनके लिए मेरे चैनल पे एक प्लेलिस्ट है, journey to parenthood trying to conceive. तो वहाँ जाके बहुत सारी चीज़ों के ऊपर बातें की हैं। अगर आप डॉक्टर को दिखा रहे हैं तब भी या डॉक्टर को नहीं दिखा रहे हैं तब भी आप अपने बेसिक लाइफ स्टाइल को बदल के भी आप baby conceive कर सकते हैं। तो आज उसी टॉपिक पे एक मेरे दिमाग में, मेरे जहन में कल एक बात आई थी कि क्या रोज़ रिलेशन प्लान करने से काउंट में कमी आती है। तो मुझे लगा कि बहुत सारे लोगों के मन में ये क्वेश्चन होगा, तो एक बार चलो इसके ऊपर वीडियो बनाते हैं। और मुझे लगता है कि आप लोगों के मन में ज़रूर ये क्वेश्चन होगा। तो देखिए इसका जवाब मुझे ये मिला कि अगर आप अपने फर्टाइल डेज़ में, मतलब जो भी आपकी फर्टाइल डेज़ होती है, आप अपने मंथ जो पीरियड का मंथ होता है उसके हिसाब से अगर आप कैलकुलेट करोगे तो आपको कुछ ऐसे चार से पाँच दिन मिलेंगे जो कि बहुत ज़्यादा फर्टाइल होते हैं। उस समय आपके baby conceive होने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। तो ऐसे केस में अगर आप रोज़ रिलेशन प्लान भी करते हैं तो वो आपके baby conceive करने के लिए अच्छा होता है। लेकिन अगर आप चाहो, आपकी अपनी मर्ज़ी, तो अगर आप दो से तीन दिन, चार दिन का गैप दे देते हैं तो गैप देने के बाद से क्या होता है कि उसकी गुणवत्ता थोड़ी सी और अधिक हो जाती है। बाकी इसका कोई प्रमाण नहीं है, लेकिन मान लीजिए कि आप अगर conceive करना चाहते हैं तो दस दिन के पहले तक अगर आप थोड़ा सा रोक देना चाहते हैं या फिर अगर थोड़ा आप गैप देना चाहते हैं तो आप गैप दे लीजिए, लेकिन फर्टाइल डेज़ में आपका रेगुलर रिलेशन प्लान करने से आपके baby conceive होने में बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। मुझे लगता है ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि फर्टाइल डेज़ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। पूरे मंथ में यही वो ऐसे तीन से चार दिन, पाँच दिन होते हैं ना जो आपको baby conceive करा सकते हैं। तो सही रूप से आप बेबी प्लानिंग करिए, आपने जो पूरी फर्टाइल डेज़ होती है उसको चेक ज़रूर करिए कि किस समय आपका फर्टाइल डेज़ आ रहा है। कुछ ओव्यूलेशन के कुछ लक्षण मैंने बताए हैं तो देख लीजिएगा, आपको एंड स्क्रीन पे डाल के दे दूँगी। ओव्यूलेशन के कुछ आपको लक्षण अगर दिखाई देंगे तो उससे आपको एक अंदाज़ा मिल जाएगा कि मे बी शायद ये आपका ओव्यूलेशन का टाइम चल रहा है, इस समय आपके शरीर से एग रिलीज़ हुआ है। एग रिलीज़ होने के बाद से ही आपको बेबी प्लानिंग का प्रोसेस करना है ताकि आपको conceive होने में मदद मिले। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक कर दीजिएगा, साथ ही साथ एक और चैनल है twins my world care, उसको भी विजिट करना मत भूलिएगा। शेयर करते रहिए चैनल को। Thank you so much for watching twins my world.